सैकड़ों हजारों लोग यहाँ पहुंचे। न्यूज़ 18 इंडिया के कैमरे पे हम आपको दिखा रहे हैं कि कैसे vinesh phogat का स्वागत किया गया। दीपेंद्र हुड्डा जो कि कांग्रेस के नेता हैं, सांसद हैं, वो यहाँ पहुंचे और न्यूज़ 18 इंडिया के कैमरे पे हम वो तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं जो आप न्यूज़ 18 इंडिया पे vinesh phogat के स्वागत की तस्वीर दिख रहे हैं। न्यूज़ 18 इंडिया पे हमारे कैमरा पर्सन लगातार आपको वो तस्वीर दिखा रहे हैं जब vinesh phogat का स्वागत किया गया। कैमरा पर्सन नीरज तिवारी के साथ नीरज कुमार, न्यूज़ 18 इंडिया, दिल्ली।
नीरज की ये रिपोर्ट आप देख रहे हैं, देखिए हाथ जोड़ रही हैं और
मैं बहुत भाग्यशाली हूँ।
नारे लग रहे हैं उनके नाम के। हम सब उन पर गर्व महसूस करते हैं। वहां तक पहुंचना ही बड़ी बात होती है। आप समझिए कि उन्होंने उस 100 ग्राम को घटाने के लिए हर संभव कोशिश की, लेकिन वो अगर नहीं हो पाया तो भी हम अपने खिलाड़ी को उतनी ही मजबूती से उसकी पीठ को थपथपाते हैं, क्योंकि उस मुश्किल परिस्थिति में भी वहां तक खड़े रहना, रात भर मेहनत करना, स्किपिंग करना। ये देखिए, ये हम तस्वीरें लगातार आपको दिखा रहे हैं जब वो आई हैं और उस दौरान वो भावुक भी हुई हैं, और ये भावुक होने वाला क्षण भी है। जब वो लौट कर आई है तो उनकी देश की जनता उनको उतना ही प्यार से नवाज रही है। नीरज, आवाज मिल रही है?
देखिए, बिल्कुल आवाज मिल गई और vinesh phogat के आंखों में आंसू थे। देखिए, वो आंसू पेरिस में तो उस तरह से नहीं छलका था, लेकिन जब यहाँ वो अपने देश की धरती पर पहुंची और बाहर अपने दोस्तों से, अपने परिवार के लोगों से मिली, तो वो आंसू छलक गए थे। और vinesh phogat के चेहरे पर फिलहाल तो मुस्कान दिख रही है, लेकिन जैसे ही वो एयरपोर्ट के अंदर से बाहर निकली तो vinesh phogat का जो चेहरा था, साक्षी मलिक उनसे लिपटी, बजरंग पुनिया जो उनके संघर्ष के साथी रहे, खेल के साथी हैं, उनके साथ लिपट गए और तीनों की तिकड़ी ने वो पल साझा किया, भावात्मक पल साझा किया। लेकिन अभी इस वक्त दीपेंद्र हुड्डा जो कि कांग्रेस के नेता हैं और इस पूरे मसले पर कितनी राजनीति होती रही है वो तो हम सबके सामने है, सत्ता पक्ष और विपक्ष के बीच में। लेकिन आज और इस ये वक्त राजनीति का नहीं बल्कि यहाँ vinesh phogat के स्वागत का है। गोल्ड से महरूम रह गई थी, गोल्ड के मुकाबले से महरूम रह गई थी, चांदी जीत चुकी थी लेकिन नहीं मिल सका, लेकिन गोल्डन गर्ल के तौर पर उनका स्वागत हुआ है। नोटों की एक माला जो है उनके गले में आप देख सकते हैं, एक के बाद एक उनको फूल देने वालों का तांता लगा हुआ है, गुलदस्ता देने वालों का तांता लगा हुआ है।
रॉक स्टार की तरह से उनका स्वागत किया गया, फूल बरसाए जा रहे हैं। न्यूज़ 18 इंडिया के कैमरे पर आप देख सकते हैं। और vinesh phogat लोगों का हाथ जोड़ के स्वागत करते हुए, और यहाँ हम बातचीत करने की कोशिश करेंगे, vinesh phogat से बातचीत करने की भी कोशिश करेंगे कि वो क्या कहती हैं। vinesh phogat से कोशिश करेंगे वो बातचीत करने की, लेकिन अभी उनके चेहरे पे थोड़ी मुस्कान आई है, आपको बता दें। और यहाँ हाथ हिलाते हुए लोगों का अभिनंदन स्वीकार करते हुए खुद दीपेंद्र हुड्डा भी उनके साथ मौजूद। और ये पल बहुत खास है vinesh phogat के लिए और उनकी टीम के लिए। एक संघर्ष भी रहा है और एक चुनौती भी रही है। चूक गई मेडल से, लेकिन खुद प्रधानमंत्री ने जैसा कहा कि चैंपियन है वो चैंपियन ही रहेंगी। इसके अलावा खुद आज vinesh phogat ने अपने भारत आगमन से पहले पत्र के जरिए, सार्वजनिक जिस तरह से दोबारा से लौटने का संकेत दिया, वो भी अपने आप में खास है। तो vinesh phogat से हम बातचीत की कोशिश करेंगे, हम कोशिश करेंगे कि vinesh phogat से बातचीत करें। जी दीपेंद्र,
बिल्कुल नीरज, थोड़ी आपाधापी है, आप कोशिश करिए, हम लौटेंगे आपके पास में, आप कोशिश करिए अगर बातचीत हो पाए। आपके कैमरे के जरिए हम तस्वीरें भी देख रहे हैं, दो तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। इन तस्वीरों को देखकर आप भी स्वागत कीजिए अपने चैंपियन का। भले ही हमारी ये महिला भले ही गोल्ड ना लेकर आई हो, मेडल के साथ ना आई हो, लेकिन उसने हमारा दिल जीता है। हमने उसके संघर्ष को देखा है, हमने उसकी मेहनत को देखा है, हमने देखा कि कैसे वो भारत के झंडे को उस जगह तक लेकर गई जहां तक अभी तक कोई नहीं लेकर गया था। सही कहते हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, ये वाकई में चैंपियन है और संघर्ष हर वक्त एक नए अध्याय को जन्म देता है। vinesh phogat ये भलीभांति समझ गई हैं और शायद इसीलिए वो 2032 का जिक्र कर रही हैं कि भले ही अभी मैंने ये सब देखा हो, लेकिन 2032 में आप एक और स्ट्रांग vinesh phogat को देख सकते हैं। ये आंसू छलके हैं और देखिए ये अमूमन होता है, आप अगर अपना ह्यूमन नेचर देखें तो ये होता है, जब आप किसी दुख की परिस्थिति से आए और अचानक अपने आगे अपनों को खड़ा देखें तो आप उनसे लिपट कर रोने लगते हैं। उतनी क्षण भर के लिए आप अपने दुख को सहेज कर रख लेंगे, लेकिन जैसे ही आप अपनों को देखेंगे तो आपके आंसू निकल आएंगे। नीरज बात कर रहे हैं सर आप?
देखिए उनके साथी लड्डू खिलाते हुए इस वक्त साक्षी मलिक, बजरंग पुनिया, ये पल बहुत भावुक है। और दीपेंद्र हुड्डा उनके साथ मौजूद है, उन्होंने कुछ कहा भी है, vinesh phogat ने कुछ कहा भी है। देखिए ये वो पल है, इसको उस पल से जोड़ लीजिए जब उन्हें मेडल मिला होता, ये उस पल से जब पोडियम पे तीन खिलाड़ी होते हैं तो वो मौका तो नहीं आ सका, लेकिन इस गोल्डन गर्ल के लिए जिन्होंने चुनौतियों का सामना किया है उस मौके से कम नहीं है। ये गोल्ड मेडल वाला ही मौका है दिल्ली एयरपोर्ट के बाहर, और फूल बरसाए जा रहे हैं, माला बरसाया जा रहा है, गुलदस्ता दिया जा रहा है, भारतीय तिरंगा हर तरफ फहरा रहा है vinesh phogat की तस्वीर के साथ। और ये पल बहुत खास हो चुका है। दीपेंद्र हुड्डा भी यहाँ मौजूद है और साथी खिलाड़ी और आसपास के लोग यहाँ मौजूद हैं vinesh phogat के स्वागत के लिए। तो ये बहुत ही अभिभूत कर देने वाला पल है vinesh phogat के लिए शायद। और जो आंसू छलका था आपको बता दें, वो अब थोड़ी खुशी में तब्दील हो गया है। शायद इस पल की उम्मीद नहीं थी vinesh phogat को कि हारी हैं, वहाँ परिवार के सभी सदस्य मौजूद नहीं थे, अपने दोस्त मौजूद नहीं थे, और ऐसे वक्त में वहाँ जो मुश्किल उन्होंने झेली, चुनौती झेली और एक हताशा झेली थी, वो यहाँ खत्म होती हुई दिख रही है। देख सकते हैं तमाम लोग यहाँ उनकी गाड़ी पर चढ़ते हुए, गाड़ी को भी खास तरीके से सजाया गया था। और vinesh phogat ने मीडिया से बातचीत की, अपने विचार रखे, लेकिन सबसे अहम पल ये है कि अभी वो खुश हैं, भावुक दिख रही हैं और उनकी गाड़ी पे तमाम लोग जो आसपास के क्षेत्रों से आए हैं, उनके गांव के इलाके से आए हैं, उनसे मुखातिब होते हुए vinesh phogat, लोग आशीर्वाद भी दे रहे हैं vinesh phogat को। नोटों की माला उनके गले में, एक के बाद एक नोटों की माला गले में है। कभी छोटी माला दी जाती है, कभी बड़ी माला पहनाई जाती है। और vinesh phogat लोगों से बातचीत करते हुए साक्षी मलिक से भी हम बातचीत की कोशिश करेंगे। जी।
बिल्कुल तस्वीरें हम नीरज आपके कैमरे के जरिए देख रहे हैं, तीन तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं। बिल्कुल सही नीरज कह रहे हैं कि भले ही वो गोल के साथ ना आई हो, लेकिन हमारे लिए तो वही चैंपियन और चैंपियन की तरह ही इसीलिए हम उनका स्वागत कर रहे हैं। तीन तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। स्वागत के लिए लोगों में गजब का उत्साह देखने को मिल रहा है। यहाँ तो स्वागत हो ही रहा है, जो उनका गाँव है, अब जैसे ही वो वहां पर पहुंचेंगी वहां पर भी स्वागत की तैयारियां की गई हैं। वहां उनके जितने भी बड़े हैं वो सभी तैयारियां कर रहे हैं, देसी घी में व्यंजन बनाए जा रहे हैं। हम vinesh phogat का उसी तरीके से स्वागत कर रहे हैं। अगर वो गोल्ड लेकर आती तब भी हम ऐसे ही स्वागत करते, और अभी भी वो हमारे लिए किसी चैंपियन से कम नहीं है। नीरज हमारे साथ हमारे सहयोगी जुड़े हुए। नीरज, हमें सराहना अपने देश के लोगों की भी करनी होगी और सभी की कि कितनी विषम परिस्थिति थी, फिर भी हम डट कर अपनी खिलाड़ी के साथ खड़े हुए थे।